नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant Soren ने जीता विश्वास मत, चंपई समेत ग्यारह बने मंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को Jharkhand विधानसभा में विश्वास मत हासिल कर लिया है। विपक्ष के हंगामे और वॉकआउट के बीच सरकार के विश्वास मत के पक्ष में पैंतालीस वोट पड़े, जबकि विपक्षी दलों के वॉकआउट के कारण विरोध में एक भी वोट नहीं डाला गया। इधर विश्वास मत हासिल करने के बाद राजभवन में हेमंत कैबिनेट का विस्तार हुआ है। इनमें ग्यारह मंत्रियों ने शपथ ली। मंत्रिमंडल में तीन नए चेहरे बैद्यनाथ राम, डॉक्टर इरफान अंसारी और दीपिका पांडे सिंह को जगह दी गई है। बता दें, चंपई कैबिनेट में मंत्री रहे कांग्रेस से बादल और झामुमो से बसंत सोरेन को जगह नहीं मिल सकी है। Jharkhand सरकार में दस साल बाद बारहवां मंत्री पद भरा गया है। देर शाम मंत्रियों के विभाग का बंटवारा भी कर दिया गया। हेमंत ने अपने पास गृह के साथ भवन और पथ निर्माण विभाग रखा है, जबकि चंपई को जल संसाधन और उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग दिया गया। बता दें, विधानसभा में सोमवार को कार्यवाही शुरू होते ही स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का सदन में तीसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में स्वागत किया। इसके बाद मुख्यमंत्री ने विश्वास मत का प्रस्ताव रखा है। मोबाइल टैरिफ में हुई वृद्धि के बाद बी एस एन एल में वापसी की मुहिम। प्रमुख दूरसंचार सेवा प्रदाता कंपनियों द्वारा बीते दिनों टैरिफ में वृद्धि किए जाने के बाद मोबाइल उपभोक्ता बी एस एन एल में वापसी की मुहिम चला रहे हैं। उपभोक्ता सोशल मीडिया के विभिन्न प्लेटफॉर्म के जरिए लोगों से बी एस एन एल की सेवा में शिफ्ट होने की अपील कर रहे हैं। बी एस एन एल के वरीय पदाधिकारी ने बताया है कि टैरिफ में वृद्धि के बाद बीते दो से तीन दिनों में मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी कराने वाले ग्राहकों की संख्या भी बढ़ गई है। शहीद चौक के पास बी एस एन एल कार्यालय में अब पहले से अधिक ग्राहक एम एन पी के लिए पहुंच रहे हैं। बता दें, टैरिफ में वृद्धि के बाद जहां अन्य कंपनियों के उपभोक्ताओं को साल भर अनलिमिटेड कॉलिंग और हर दिन दो से अढ़ाई जी बी डेटा के लिए छत्तीस सौ रुपये तक देने पड़ रहे हैं, वहीं बी एस एन एल में यह चौबीस सौ रुपये में ही मिल रहा है। सेना जमीन घोटाले में छवि रंजन समेत दस के खिलाफ आरोप तय। सेना के कब्जे वाली चार पॉइंट पाँच पाँच एकड़ जमीन की फर्जी तरीके से खरीद बिक्री करने के आरोपित निलंबित आई ए एस अधिकारी छवि रंजन, अमित अग्रवाल सहित दस आरोपितों के खिलाफ ई डी कोर्ट ने आरोप तय कर दिया है। मामले में नौ आरोपित जेल में हैं और एक आरोपित जगत बंधु टी इंस्टेट के निदेशक दिलीप घोष जमानत पर हैं। इससे पूर्व ई डी के विशेष न्यायाधीश राजीव रंजन की अदालत में सोमवार को आरोप गठन पर सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान छवि रंजन के वकील ने समय दिए जाने की मांग की, लेकिन अदालत ने समय देने से इनकार कर दिया। छवि रंजन के वकील दिल्ली से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़कर आरोप गठन पर बहस की है।
हेमंत कैबिनेट में बारह मंत्रियों ने ली शपथ। सोमवार को मुख्यमंत्री कैबिनेट के मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ और इस कैबिनेट में कुल बारह मंत्रियों ने शपथ ग्रहण की, जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का भी नाम शामिल है। राजभवन में सभी मंत्रियों को राज्यपाल ने गोपनीयता की शपथ दिलाई। अब इन मंत्रियों के विभागों का बंटवारा हो चुका है। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पाँच विभाग, वहीं दूसरे नंबर चंपई सोरेन को दो विभाग दिए गए। वहीं तीसरे नंबर पर रामेश्वर उरांव और चौथे पर सत्यानंद भोक्ता और पांचवें पर बैद्यनाथ राम और छठे पर दीपक बिरुआ रहे हैं। वहीं सातवें नंबर पर बन्ना गुप्ता और आठवें नंबर पर इरफान अंसारी, वहीं नौवें नंबर पर मिथिलेश ठाकुर, दसवें नंबर पर हफीजुल हसन और ग्यारहवें नंबर पर श्रीमती बेबी देवी और बारहवें नंबर पर श्रीमती दीपिका पांडे सिंह रही हैं। सरकार ने पिछले पाँच वर्षों में जनता को सिर्फ ठगा है, बीजेपी आजसू। भाजपा विधायकों ने Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र शुरू होने से पहले सोमवार को विधानसभा के मुख्य द्वार पर प्रदर्शन किया। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में हाथों में तख्तियां लिए विधायकों ने हेमंत सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी की। विधानसभा चुनाव में जनता से किए गए वादों को पूरा नहीं करने, बेरोजगारी, नियुक्ति प्रक्रिया में गड़बड़ी, बिगड़ती कानून व्यवस्था, बालू और खनिजों की लूट जैसे कई मुद्दों को लेकर सरकार को निशाने पर लिया है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि विधानसभा चुनाव में बहुत कम समय बचा है, इस सरकार को जनता की अदालत में जवाब देना होगा। वहीं नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि यह सरकार महागठबंधन रिटर्न सरकार है। इस सरकार ने पिछले पाँच वर्षों में जनता को सिर्फ ठगा है। मजबूती के साथ लड़ेंगे ओबीसी समाज की हर एक लड़ाई। ओबीसी एकता अधिकार मंच Jharkhand प्रदेश के केंद्रीय कार्यालय का उद्घाटन केंद्रीय अध्यक्ष ब्रह्मदेव प्रसाद और केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ व पूर्व उप मुख्यमंत्री Jharkhand सरकार सुदेश कुमार महतो ने संयुक्त रूप से किया है। समारोह में केंद्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि पूरे प्रदेश में ओबीसी समाज के लोगों को जगाने के लिए राजनीतिक और शैक्षणिक क्षेत्र में भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए गैर राजनीतिक संगठन ओबीसी समाज का गठन किया गया है। उन्होंने कहा है कि ओबीसी एकता अधिकार मंच का एकमात्र उद्देश्य है कि ओबीसी समाज के हक अधिकार की लड़ाई को मजबूती देने के लिए राज्य के चौबीस जिले में ओबीसी समाज का गठन खड़ा कर ओबीसी समाज की आवाज़ को बुलंद किया जाएगा। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने कहा है कि ओबीसी समाज के हम कंधों से कंधा मिलाकर चलने का काम करेंगे। गुमला में सर्पदंश से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत। गुमला के पालकोट प्रखंड के लोटवा पंचायत स्थित डुगडुगी गांव में सर्पदंश से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत रविवार की देर रात हो गई। जानकारी के अनुसार डुगडुगी गांव निवासी राजेश किसान, पत्नी सुनीता देवी, भाई मनोज किसान रविवार रात्रि अपने घर में जमीन में ही सोए हुए थे।
लगभग बारह बजे करैत सांप ने बारी बारी से तीनों को डस लिया। काटने के बाद तीनों घायल ने मिलकर सांप को मारा और फेंक दिया। उसके बाद सभी सो गए। सुबह होने तक तीनों में सांप का जहर फैल गया और हालात बिगड़ने लगी। ग्रामीणों ने तत्काल इसकी सूचना पूर्व उप मुखिया गुड्डू सिंह को दिया। गुड्डू सिंह ने आनन फानन में गांव पहुंचकर एम्बुलेंस बुलाया। सड़क खराब होने और सड़क पर पेड़ गिर जाने के कारण एम्बुलेंस गांव तक नहीं पहुंच पाया। गांव से दो किलोमीटर पहले ही एम्बुलेंस को रखा गया। इसके बाद राजेश किसान और मनोज किसान को किसी तरह ट्रैक्टर से एम्बुलेंस पर लाया गया। बैद्यनाथ धाम काशी विश्वनाथ वंदे भारत ट्रेन जल्द होगी शुरू। श्रावणी मेले में कभी भी बाबा धाम रेलवे स्टेशन से नई ट्रेन वंदे भारत का परिचालन शुरू हो सकता है। सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने रविवार की सुबह बाबा धाम रेलवे स्टेशन का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा है कि सावन में कभी भी बैद्यनाथ धाम काशी विश्वनाथ वंदे भारत ट्रेन शुरू हो जाएगी। इससे भक्तों को तीर्थ यात्रा करने में बहुत सहूलियत होगी। इस ट्रेन के शुरू होने से संताल परगना के लोगों को सुविधा होगी। उन्होंने कहा है कि बाबा धाम रेलवे स्टेशन पर इसकी तैयारी चल रही है, रंग रोगन भी चल रहा है। सांसद ने कहा है कि देवघर रेलवे स्टेशन पर भी अमृत भारत योजना के तहत दस करोड़ रुपए खर्च कर सुविधा विकसित की जा रही है। श्रावणी मेले के दौरान इसमें शिव भक्तों को कोई परेशानी नहीं हो, इसकी तैयारी भी चल रही है। लातेहार एस पी अंजनी अंजन ने नक्सलियों को बताया विकास बाधक। नक्सली क्षेत्र के विकास में सबसे बड़े बाधक हैं, उनके रहते विकास की बात बेमानी होगी। लातेहार जिला अब नक्सल मुक्त होता दिख रहा है। ग्रामीण नक्सलियों की मदद न करे, निडर होकर नक्सली गतिविधि की सूचना हमें दे, आपकी पहचान गुप्त रखी जाएगी। यह बातें लातेहार जिला के पुलिस कप्तान अंजनी अंजन ने प्रखंड के लुकुइया गांव में आयोजित शहीद सुकुरा उरांव स्मृति फुटबॉल टूर्नामेंट के समापन समारोह में बोल रहे थे। यह कार्यक्रम सामुदायिक पुलिसिंग के तहत आयोजित था। एस पी श्री अंजन ने कहा है कि क्षेत्र के नक्सली व उग्रवाद से रांची व पटना जैसे शहरों में रहने वाले लोगों को कोई नुकसान नहीं, यह नुकसान आपका व आपके बच्चों का है। Jharkhand में बनेगा विस्थापन आयोग। हेमंत सोरेन सरकार जल्द ही विस्थापन आयोग का गठन करेगी। कैबिनेट की बैठक में इसका प्रस्ताव रखा गया। इसके तहत एक डाटाबेस तैयार किया जाएगा ताकि खनन क्षेत्रों का एक दस्तावेज तैयार किया जा सके। मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण के बाद सोमवार की शाम प्रोजेक्ट भवन में हुई कैबिनेट की बैठक के बाद हेमंत सोरेन ने खुद पत्रकारों को यह जानकारी दी है। इसमें इस बात का पूरा ब्यौरा होगा कि Jharkhand के लोगों को खनन गतिविधियों की वजह से क्या खोना पड़ता है, क्या उन्हें मिलता है, इसका असर क्या होता है। जल्द ही इसका एक मसौदा तैयार किया जाएगा। खनन की वजह से लोगों को होने वाली परेशानियों को कैसे दूर किया जाए, इसके लिए सरकार नीति बनाएगी।
Jharkhand इंटर लेवल प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन ग्यारह जुलाई से। Jharkhand इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस के तहत ऑनलाइन आवेदन ग्यारह जुलाई से भरे जाएंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस प्रतियोगिता परीक्षा के तहत आवेदन समर्पित करने के विभिन्न स्तर हेतु पूर्व में तिथि प्रकाशित तिथियों में संशोधन किया है। इसके तहत इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन ग्यारह जुलाई से ग्यारह अगस्त तक भरे जाएंगे। परीक्षा शुल्क का भुगतान तेरह अगस्त तक होगा। वहीं सोलह अगस्त तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होंगे। हेमंत सोरेन की जमानत को ई डी ने सुप्रीम कोर्ट में दी चुनौती। ई डी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को हाई कोर्ट द्वारा दी गई जमानत को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। ई डी की ओर से इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को याचिका दायर कर दी गई है। फिलहाल न्यायालय ने ई डी की याचिका पर सुनवाई के लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं की है। उल्लेखनीय है कि बड़गाई अंचल की आठ पॉइंट आठ छः एकड़ जमीन पर कब्जे के आरोप में ई डी ने हेमंत सोरेन को इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को गिरफ्तार किया था। पी एम एल ए कोर्ट द्वारा जमानत याचिका खारिज होने के बाद उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। न्यायमूर्ति रंगन मुखोपाध्याय की अदालत में याचिका की सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। Jharkhand में समय से पहले हो सकते हैं चुनाव। तैयारियां कह रही है कि इस बार Jharkhand में निर्धारित समय से पहले विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। आसार है कि पंद्रह सितंबर तक चुनाव की घोषणा हो सकती है। सूत्र कह रहे हैं कि चुनाव आयोग महाराष्ट्र और हरियाणा के साथ ही अक्टूबर में Jharkhand में भी चुनाव कराने की तैयारी कर रहा है। इस बार Jharkhand में मतदाता पुनरीक्षण का कार्य महाराष्ट्र और हरियाणा के साथ ही कराया जा रहा है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में महाराष्ट्र और हरियाणा की मतदाता सूची का द्वितीय पुनरीक्षण कार्य Jharkhand के साथ नहीं कराया गया था। साथ ही गत चुनाव के पूर्व किए गए मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन अक्टूबर में किया गया था। वहीं इस बार आयोग ने बीस अगस्त को ही मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन की तिथि तय की है। मैट्रिक व इंटर की संपूरक परीक्षा आज से। Jharkhand अधिविद्य परिषद की ओर से आयोजित संपूरक माध्यमिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस आज से विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। नौ जुलाई से सोलह जुलाई तक चलने वाली मैट्रिक व इंटर के कला, विज्ञान, वाणिज्य की सैद्धांतिक परीक्षा संचालित की जाएगी। आज से की जानकारी एस डी ओ बैद्यनाथ उरांव ने दी है। उनके अनुसार गोड्डा अनुमंडल अंतर्गत मध्य विद्यालय गोड्डा में माध्यमिक परीक्षा एवं महिला महाविद्यालय गोड्डा व वीर कुंवर सिंह इंटर महाविद्यालय गोड्डा में इंटरमीडिएट परीक्षा को लेकर केंद्र बनाया गया है। मड़ुआ छिलका जी I tag की रेस में। Jharkhand के प्रचलित स्थानीय व्यंजन मड़ुआ छिलका और फुटकल साग भौगोलिक संकेत जी I tag पाने की दौड़ में शामिल हो गए हैं। इन व्यंजनों की दस्तावेजीकरण का काम होटल प्रबंधन संस्थान रांची से शुरू कर दिया गया है। इसकी जी I tagging करवाने के लिए पर्यटन विभाग Jharkhand सरकार ने I H M Ranchi को समन्वय एजेंसी बनाया है। पौष्टिकता व औषधीय गुणों से भरपूर ये दोनों खाद्य Jharkhand में स्थानीय तौर पर आदिवासियों समुदाय के रोजमर्रा के खान पान में शामिल हैं। हाल के वर्षों में ये सुपर फूड के तौर पर प्रचलित हुए हैं। इनके जी आई के लिए आवेदन के निर्धारित शुल्क के साथ तीन प्रतियों में चेन्नई स्थित भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री को भेजा जाना है। तीन माह के भीतर ही स्क्रूटनी के बाद आवेदन पर हुई आपत्ति का जवाब दिया जाएगा। धन्यवाद।